अक्सर जब दिमाग के साथ छेड़छाड़ करने वाली फिल्मों की बात होती है तो सबसे बड़ी गुनहगार साबित होती है 2010 में रिलीज़ हुई फिल्म inception, जिसने काफ़ी लोगों के खुद को होशियार समझने वाले झूठे सपने को चकनाचूर कर दिया था। लेकिन आज मैं आपको एक ऐसी फिल्म के बारे में बताने वाली हूँ जो ना सिर्फ आपके दिमाग में छेद करने की ताकत रखती है, बल्कि inception का घमंड भी पूरी तरह अस्त व्यस्त कर सकती है। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Deeksha, welcome to Filmi Indian. हाजिर हूँ आपके लिए लेकर एक स्पेशल वीडियो जिसमें साउथ इंडस्ट्री की एक चालाक फिल्म से आपकी मुलाकात कराने वाली हूँ, जो पल पल गिरगिट की तरह रंग बदलती है और जब तक आप कुछ समझ पाएं उससे पहले ही एक नई पहेली आपके सामने आ जाती है। फिल्म का नाम है awe. ओरिजिनली एक तेलुगु फिल्म है, लेकिन आप इसको हिंदी डबिंग में भी देख सकते हो। बस इसका नाम बदलकर antaryudh रख दिया गया है। और सबसे कमाल की बात, इस फिल्म में एक कहानी नहीं बल्कि छह छह कहानियां मिलेंगी। पहली कहानी है एक शेफ की जो नौकरी की तलाश करते करते एक अजीब से रेस्टोरेंट में फंस जाते हैं, जहां इनकी मुलाकात इंसानों की तरह बात करने वाली एक मछली और कॉमेडी करने वाले मजाकिया पेड़ से हो जाती है। दूसरी कहानी है योगी नाम के जादूगर की, जो खुद को दुनिया में सबसे महान समझते हैं, लेकिन फिर इनका सामना एक दूसरे मैजिशियन से होता है जो ना तो किसी को दिखाई देता है और ना ही सुनाई देता है, लेकिन अपने जादू से योगी के होश उड़ा देता है। तीसरी कहानी है एक साइंटिस्ट की जो टाइम में पीछे जाने वाली मशीन बनाने की कोशिश कर रहा है ताकि अपने खोए हुए पेरेंट्स के बारे में पता लगा सके, लेकिन फिर इनकी मुलाकात भविष्य से आई हुई एक दूसरी साइंटिस्ट से हो जाती है। चौथी कहानी है राधा की, जो अपने पेरेंट्स को उस इंसान से मिलवाने लाई हैं जिसके साथ वो पूरी जिंदगी गुजारना चाहती हैं। कहानी में ट्विस्ट आता है जब वो इंसान कोई लड़का नहीं बल्कि कृष्ण नाम की एक लड़की निकलती है जिससे राधा सच्चे दिल से प्यार करती है। पांचवी कहानी है एक वेट्रेस की जो रेस्टोरेंट में आने वाले गेस्ट की जरूरतों का ध्यान रखती हैं, लेकिन अंदर ही अंदर अपने पार्टनर के साथ मिलकर लाखों रुपए उड़ाने का प्लान बना रही हैं। लेकिन दिक्कत सिर्फ एक है, ड्रग्स का नशा थोड़ा ज्यादा हो गया है और इनको एक भूत नजर आने लगा है। छठी कहानी है काली नाम की एक नॉर्मल सी दिखने वाली लड़की की जो अपने बर्थडे को सेलिब्रेट करने के लिए होटल आई हैं और पीने के लिए कॉफी ऑर्डर करती हैं। हैरानी वाली बात यह है कि इनकी टेबल पे एक तरफ तो भगवत गीता रखी है तो दूसरी तरफ एक बंदूक मौजूद है जिससे बार बार ये अपनी जान लेने की कोशिश करती हैं। अब मैं अगर आपसे पूछूं कि इन छह कहानियों में आपको जरा सा भी कुछ कनेक्शन नजर आता है, कुछ ऐसा हो जो इन लोगों को आपस में जोड़ने का काम करे, आपका जवाब होगा ना, ऐसा तो कुछ भी नहीं है, ये सभी लोग एक दूसरे से काफी अलग अलग हैं। बस यहीं पे आप धोखा खा गए और फिल्म की असलियत को पहचानने से पूरे तरीके से चूक गए। और एक मास्टरपीस फिल्म है जिसमें सब कुछ आपकी आंखों के सामने होने के बावजूद हम डायरेक्टर के इशारों पर नाचने के लिए मजबूर हो जाते हैं और धीरे धीरे मकड़ी के जाल में बुरी तरह फंसकर असली कहानी को नज़रअंदाज कर देते हैं। एक तरफ तो फिल्म में साइंस का बेहतरीन इस्तेमाल किया गया है तो दूसरी तरफ भूत और भगवान जैसे कॉन्सेप्ट को भी खुलकर फोकस में डाला गया है। कुछ ऐसे सीन्स भी हैं जो आपको खुद की जिंदगी को रिवाइंड करके देखने के लिए मजबूर कर देंगे। लेकिन फिल्म की खासियत छुपी हुई है इसकी भयानक एंडिंग में, जिसके बारे में अंदाजा लगाना बड़े बड़े साइंटिस्ट और जीनियस महापुरुषों की सोच के भी काफी ऊपर है। सच सच बताऊं तो फिल्म को देखने के बाद आपके दिमाग में धमाका होने वाला है, जिसके सामने inception जैसी फिल्म भी आपको मामूली और कमजोर लगने लगेगी। तो यार मेरी बात मानो तो इस खतरनाक फिल्म को मिस करने की गलती बिल्कुल मत करना। बहुत कम ऐसी फिल्में होती हैं जो लाइफ टाइम आपकी जिंदगी का हिस्सा बन जाती हैं और उनमें से एक होने वाली है। फिल्म को अभी के अभी देखिए, यूट्यूब पर जाइए, फिल्म आपको हिंदी में एकदम फ्री में देखने को मिल जाएगी। बस नाम याद रखना, antaryudh. हाँ, लेकिन अगर आप इसका तेलुगु वर्जन देखना चाहते हो तो नेटफ्लिक्स भाई साहब से परमिशन लेनी पड़ेगी। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पर भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.